कि परमेश्वर इसी प्रकार से अपनी योजना को आपके जीवन में पूरा करने के लिए आपको उन्नति करेंगे, आपकी उन्नति करेंगे, आपको आगे बढ़ाएंगे।
प्रभु इन्हें उन्नत करे प्रभु, वो रास्ता इन्हें दिखाए परमेश्वर जिस रास्ते के द्वारा प्रभु ये उन्नति की ओर जाएंगे। प्रभु इन्हें उन्नति दे प्रभु, इनके भविष्य में, इनके प्रेजेंट में।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपकी उन्नति करेंगे, क्योंकि प्रभु का अनुग्रह आप पर है, इसलिए प्रभु आपकी उन्नति करेंगे। क्योंकि प्रभु के पास आपके लिए एक विशेष योजना है, इसलिए प्रभु आपकी उन्नति करेंगे। क्योंकि आप परमेश्वर को अपनी उस योजना को आपके जीवन से पूरा करना है, इसलिए वो आपको आगे बढ़ाएंगे, आपकी उन्नति करेंगे, आपको आगे बढ़ाते हुए चलेंगे। जैसे हम लोग देखते हैं एस्तर के जीवन में, एस्तर के जीवन में देखते हैं कि उसका परिवार एक गुलामी का जीवन जी रहा है। उसके मम्मी पापा भी नहीं है, वो अपने चाचा के साथ में रह रही है। लेकिन वचन कहता है कि वह रूपवान थी, वो दिखने में सुंदर थी। इसलिए जब राजा के पास बहुत सारी स्त्रियों को लाया गया कि उनमें से राजा देखे और उसे उनमें से पसंद करे, तो राजा ने क्या देखा, जो एस्तर है वो सबसे खूबसूरत है। और राजा की कृपा की दृष्टि उस पर रही और राजा ने उसे अपनी रानी बना दिया। परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा वो रानी बन गई। इसलिए नहीं कि वो बहुत खूबसूरत थी, खूबसूरत तो और भी लड़कियां रही होंगी और भी स्त्रियां रही होंगी, लेकिन परमेश्वर की अनुग्रह की दृष्टि उस पर रही और परमेश्वर की योजना जो उसके जीवन के लिए थी उसके तहत वो रानी बनी, ताकि परमेश्वर उस योजना को जो उसके लिए बनाई हुई थी, उस योजना को एस्तर के जीवन में पूरा करे और अपने लोगों को छुटकारा दे। इसलिए वो आज एक नॉर्मल जीवन से, एक नॉर्मल परिवार से रानी बन गई। परमेश्वर ने उसे उसकी उन्नति की, परमेश्वर ने उसे आगे बढ़ाया, उसे ऊंचाई पर पहुंचाया, ताकि वो अपनी प्रजा का, अपने लोगों का भला कर सके। जो लोग बंधुआई में हैं, जो कष्ट में हैं, जो दुखों में हैं, उनका भला कर सके, उनके लिए कुछ काम को कर सके। और हम देखते हैं जब वो रानी बनी तो उसने ऐसा ही किया। तो यहां पर हम देखते हैं परमेश्वर ने अपनी योजना को उसके जीवन से पूरा करने के लिए उसकी उन्नति की, उसको आगे बढ़ाया, उस पर अपने अनुग्रह की दृष्टि बनाए रखी, अपनी दया की दृष्टि बनाए रखी, और वो राजा की दृष्टि में अच्छी हुई और वो प्रमोट हुई और वो रानी बन गई। और उसके बाद उसके जीवन से जो योजना थी वो पूरी हुई। दोस्तों, इसी प्रकार से आज शाम में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा कि परमेश्वर इसी प्रकार से अपनी योजना को आपके जीवन में पूरा करने के लिए आपको उन्नति करेंगे, आपकी उन्नति करेंगे, आपको आगे बढ़ाएंगे।
क्योंकि परमेश्वर के पास आपके लिए एक विशेष योजना है और परमेश्वर चाहते हैं कि वो उस योजना को आपके जीवन से पूरा करें और उस योजना को पूरा होने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो आपको क्या करना है? आपको प्रार्थना करना है कि प्रभु अपनी योजना को मेरे जीवन में पूरा कर, क्योंकि जब परमेश्वर की दृष्टि आप पर होगी, जब परमेश्वर का अनुग्रह आप पर होगा, तो प्रभु आपको आगे बढ़ाएगा, प्रभु आपको सफल करेगा, प्रभु आपको ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा, प्रभु अपनी योजना को आपके जीवन में पूरा करेगा। जो काम उसने आपके लिए ठहराया है, जिस काम के लिए उसने आपको चुना है, जिस काम के लिए उसने आपको नियुक्त किया है, उस काम को वो आपके जीवन से पूरा करेगा। तो इसलिए दोस्तों, यदि आप इस समय विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं तो आप निराश ना होएं। एक समय था जब एस्थर भी विपरीत समय से होकर गुजर रही थी, लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब वो रानी बन गई। हो सकता है इस समय आप भी विपरीत समय से होकर गुजर रहे हों, परंतु मैं आपसे कहूंगा कि परमेश्वर आपको भी ऊंचाइयों पर लेकर के जाएगा, परमेश्वर आपकी भी उन्नति करेगा और अपनी उस उत्तम योजना को, उस भली योजना को आपके जीवन में पूरा करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। तो दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। रोज सुबह शाम हमारे साथ में प्रार्थनाओं में शामिल हो रहे हैं, अपने हाथों को सेवा कार्यों के लिए बढ़ा रहे हैं। इन सब बातों के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। यदि आपको प्रार्थना की ज़रूरत है तो आप हमारे prayer टावर में फ़ोन कर सकते हैं, हमारी टीम आपके लिए प्रार्थना करेगी।
यदि आप बाइबल के वचन का पोस्टर चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर कांटेक्ट करें। धन्यवाद।
जय मसीह की। मेरा नाम मनोज कुमार काटले है, मैं छत्तीसगढ़ का रहने वाला हूँ। मेरा गवाही यह है कि मैं लगभग एक साल से साइटिका के दर्द से, कमर के दर्द से बहुत परेशान था। मैंने लगभग दस डॉक्टर से इलाज करवाया, लेकिन कहीं भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो फिर मैं रोज़ सुबह शाम amrita masih और पीके ब्रदर का प्रार्थना सुनता था मोबाइल पे। फिर मैंने एक दिन उनको फ़ोन लगाया और प्रार्थना किया, फिर WhatsApp मैसेज भी भेजा, फिर उधर से रिप्लाई आया। मैंने उस रिप्लाई मैसेज को सुना और मुझे करीब एक हफ्ते भर में पूरा तरह से चंगाई मिल गया। मेरे कमर का दर्द पूरा तरह से ठीक हो गया है। इसलिए मैं प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करता हूँ। और मेरा दूसरा गवाही यह है कि मेरे पिताजी करीब पचास साल से शराब पीते हैं और मैंने उसके लिए भी WhatsApp मैसेज किया था। उसके लिए भी pk masih ने WhatsApp में रिप्लाई दिया। मैंने उस प्रार्थना को सुना और करीब करीब एक महीना हो गया कि मेरे पिताजी शराब पीना बंद कर दिए हैं और उसे बहुत प्रभु का आशीष मिला है। उसके शरीर में भी जो तकलीफ था वो सब दूर हो गया है और हम लोगों को घरेलू काम कार्य में भी बहुत सारे आशीष मिले हैं। इन सब के लिए मैं पीके ब्रदर और अमृता सिस्टर को धन्यवाद करता हूँ और प्रभु यीशु मसीह को कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ। उनकी मिनिस्ट्री को हमेशा आगे और आगे बढ़ाए और उन्हें प्रभु बहुत सारे आशीष दे। आमीन।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सबने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं जीवित सामर्थ्य प्रभु, हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं। पिता पुत्र पवित्र आत्मा, हम आपके नाम को प्रेज करते हैं, आपको धन्यवाद देते हैं परमेश्वर, क्योंकि तूने हमें ये समय दिया प्रभु कि हम अपने जीवनों से धन्यवादित हो सके पिता। धन्यवाद करते प्रभु इस शाम के समय में प्रभु तूने हम सबको मौका दिया प्रभु संगति का सहभागी बनने के लिए, हम सबको फेलोशिप करने के लिए प्रभु आपने प्रभु यीशु मसीह ये प्लेटफॉर्म तैयार किया है। प्रभु यीशु मसीह ये वे आपने तैयार किया है परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ आज जितने भी लोग प्रभु इस प्रार्थना में सहभागी हैं प्रभु, छोटे से लेकर बड़े तक प्रभु यीशु मसीह सबके सबसे प्रभु इन सब भाई बहनों से आप प्रेम करते हैं और ये वो लोग हैं पिता जो तुझसे प्रेम करते हैं पिता। सच में मेरे प्रभु इन सब भाई बहनों को आशीष दें, अपनी उपस्थिति उनके जीवनों में रखे प्रभु, और खुदा तेरा पवित्र आत्मा प्रभु आज की शाम में उन्हें गाइड करे। Thank you Lord Jesus, we praise you Father, we praise you Father, we lift up your name because you are the great Father, you are the loving Father, you are our Savior Lord. Thank you Jesus Father. धन्यवाद करते प्यारे प्रभु इस शाम के समय परमेश्वर पिता आपके बेटे बेटियाँ परमेश्वर पिता अपने निवेदन को, अपनी रिक्वेस्ट को, अपने जीवन के हालातों को, जो कुछ उनके जीवन में हो रहा है, अपनी सफरिंग्स को प्रभु यीशु मसीह आपके सम्मुख बोलने के लिए प्रभु आज वो रेडी है मेरे खुदावंद। सब कुछ आपके आगे रखने के लिए वो तैयार है परमेश्वर, क्योंकि प्रभु सोल्यूशन, उपाय, इंतजाम सिर्फ आपके ओर से होने पाते हैं परमेश्वर। और आज प्रभु इनके लिए इंतजाम हो। हाँ प्रभु, इन भाई बहनों के लिए जो हमारे साथ मिलकर प्रार्थना कर रहे हैं मेरे खुदा, हमारे साथ मिलकर बैठे हैं इस प्रार्थना में प्रभु तेरे नाम पर भरोसा करते हैं और पहली बार यदि वो शामिल हुए हैं खुदा आज आपके आश्चर्य कर्म प्रभु वो देखने पाए मेरे परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, इनके दुख, बीमारी, समस्या, रुकावटें, बाधाएँ और हर प्रकार की टेंशन्स को प्रभु आपके हाथों में सौंपते हैं। कहते हैं प्रभु आज इन सारी बातों में ये आए तो हैं, परंतु प्रभु इन सारी बातों में वो जाने वाले नहीं, वरन आपके आनंद को, आपकी भलाई, आपके उपायों को अपने जीवन में लेकर जाने वाले हो सके। मेरे प्रभु धन्यवाद करते हैं पिता, आज पूरे दिन भर में आपने सुरक्षित रखा, संभाले रखा, एक एक काम को करने में सहायता मदद की, अपनी बुद्धि से भरा परमेश्वर, आपकी गाइडेंस को दिया, आपका होली स्पिरिट प्रभु हर प्रकार के नेगेटिव, गलत और हर प्रकार के, अ, कामों से परमेश्वर जो गलत है प्रभु उससे हमें गाइड किया, बचाया परमेश्वर। इस बात के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं मेरे प्रभु। हर प्रकार का जो गलत कार्य प्रभु यदि आज के दिन में प्रभु तेरे लोगों से हम सबसे हुए हैं प्रभु, हम उन बातों के लिए क्षमा चाहते हैं प्रभु।
और कहते प्रभु हमारे हृदय को, हमारे मनों को, हमारे जीवनों को अपने लहू से शुद्ध और पवित्र करे। हमें मौका दे परमेश्वर कि प्रभु हम उन गलतियों को कभी भी अपने जीवन में ना दोहराएं। प्रभु हम क्षमा चाहते हैं, हम माफी मांगते प्रभु आप क्षमा करें प्यारे प्रभु, अपने लोगों को क्षमा करें, उन पर दया करें प्रभु, उन्हें मौका दे प्रभु कि वो तेरे प्रेम को जान सके, उन्हें मौका दे प्रभु वो तुझे जान सके कि तेरा हृदय कितना तरस और दया से भरा है, तो कितना प्रेमी परमेश्वर है पिता, ऐसा जानने में इनकी सहायता करें प्रभु। धन्यवाद करते आज हमने वचन सीखा परमेश्वर एस्तेर के जीवन से परमेश्वर तूने हमें सिखाया परमेश्वर पिता। सच में मेरे प्रभु तू अपने लोगों को उन्नति देने वाला परमेश्वर है, उन्हें बढ़ाने वाला परमेश्वर है, उनके दायरों को बढ़ाने वाला परमेश्वर है। आज प्रभु इस वचन के आधार पर प्रभु यीशु मसीह जो वचन प्रभु एस्तेर के जीवन से हमने सीखा परमेश्वर पिता, मैं दुआ करती हूँ प्रभु आपने हर किसी को प्रभु जो इस समय प्रार्थना में शामिल है प्रभु आपने उन्हें चुना है पिता एक विशेष योजना के लिए प्रभु, उन्हें उनके जीवन में उन्नति देने के लिए, उन्हें सफल करने के लिए, उन्हें एक विशेष प्लान के लिए प्रभु तूने चुना है परमेश्वर पिता। मैं दुआ करती हूँ प्रभु इन भाई बहनों को, इनके बच्चों को, इनके परिवार में हर एक सदस्य को पिता आप उन्नत करें प्यारे परमेश्वर पिता। प्रभु यीशु मसीह आपने एस्तेर को चुना परमेश्वर पिता, प्रभु एक निचले स्तर से परमेश्वर एक ऊंचे स्तर पर प्रभु तूने उसे रखा और योजना उसके जीवन से सफल की प्रभु। उसी प्रकार प्रभु यीशु मसीह इन भाई बहनों को भी प्रभु आप प्रभु यीशु मसीह अपने अनुसार प्रभु इन्हें उन्नत करे प्रभु, वो रास्ता इन्हें दिखाए परमेश्वर जिस रास्ते के द्वारा प्रभु ये उन्नति की ओर जाएंगे प्रभु, इन्हें उन्नति दे प्रभु, इनके भविष्य में, इनके प्रेजेंट में प्रभु, इनके बच्चों को उन्नत कर प्रभु, इन्हें आप हर प्रकार के कामों पर उन्नति दे परमेश्वर पिता, और ये उन्नति करके प्रभु तेरी उस विशेष योजना को जान सके पिता परमेश्वर जो तेरी ओर से इन भाई बहनों के लिए बनाई गई है पिता। हर एक के उन्नति भरे जीवन के लिए हम दुआ करते पिता कि ये अपने जीवन में प्रभु, अपनी लाइफ में परमेश्वर, हर एक कामों में परमेश्वर ये उन्नति करे प्रभु यीशु मसीह, अपने काम में उन्नति करे, अपनी स्टडी में उन्नति करे, अपने हर एक बात में ये उन्नति करे परमेश्वर पिता, ये उन्नत होने पाए परमेश्वर पिता। ऐसा होने में आप सहायता और मदद कीजिए पिता। जितनी प्रार्थना विनतियां आज आई हैं और आज इस प्रार्थना के माध्यम से बोली जा रही हैं आपके लोगों के मुंह से परमेश्वर खुदावंद, मैं प्रार्थना करती हूँ इनके परिवार की हर एक समस्या को दूर करे, इनके जीवन से हर प्रकार की परेशानियों को दूर करे, इनके लिए उपाय इंतजाम करे प्रभु, इन्हें छुटकारा दे प्रभु यीशु मसीह। इनके लिए प्रभु यीशु मसीह हर प्रकार की समस्या को आप दूर करें। यदि आज विरोध से होकर, तकलीफों से होकर, कष्टों से होकर गुजरे प्रभु सहायता और मदद करें मेरे प्रभु। आज जितने लोग बीमार हैं, अस्वस्थ हैं, हॉस्पिटल में हैं, बीमारी की अवस्था में है, यीशु के नाम से हम उनकी बीमारी, दुर्बलता, कमजोरी, हर प्रकार के रोग को यीशु नासरी के नाम से आज्ञा देते हैं और कहते हैं इनके शरीर को छोड़कर चले जाओ। आप अपने शरीरों पर हाथ रखें, जहां दर्द है वहां पर अपने हाथ को बढ़ाइए। आज प्रभु यीशु मसीह आपको चंगा करने जा रहे हैं। यीशु मसीह मैं धन्यवाद करती हूं इस समय पिता आपने इन भाई, इन बहनों को, इन बच्चों को, इन नौजवानों को, इन बुजुर्गों को स्पर्श किया है, क्योंकि इन्होंने अपने हाथ को उस जगह पर रखा है पिता जहां इन्हें तकलीफ है पिता। यीशु नासरी के नाम से वो तकलीफ चली जाए। यीशु नासरी के नाम से ये बीमारी जो इनके शरीर को लगी है चली जाए। सर से लेकर पैरों तक ये चंगे हो जाए यीशु नासरी के नाम से। अंदरूनी अंग चंगे हो जाए यीशु नासरी के नाम से। बाहरी अंग चंगे हो जाए यीशु नासरी के नाम से। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आपने चंगा किया पिता। आज रात में अच्छी नींद को अपने लोगों को दें, उनके जीवन से हर प्रकार के भय को दूर करें प्रभु। इन्हें इनके जीवन में वो कार्य करे प्रभु जो पिता आपकी ओर से है प्रभु। दर्शनों के द्वारा बातचीत करे पिता। हर प्रकार के स्ट्रेस, चिंता, तनाव को आप दूर करें और प्रभु ये सुकून भरी नींद लेकर सोने पाए और तेरी महिमा बारंबार करने पाए पिता। आज जो भी इनके हृदय में दुख है परमेश्वर, उस दुख को दूर करके आनंद में बदलें पिता। धन्यवाद देते हैं हर एक प्रार्थना विनती के लिए प्रभु जो आई हैं Instagram, Facebook, Telegram, YouTube comment के माध्यम से। एक एक प्रार्थना विनती यीशु मसीह आपके नाम से सुनी गई, उत्तर हाँ आमीन में मिला है प्रभु। अपने आपने प्रभु आपने अपने लोगों की सुधि लिया है, मैं धन्यवाद करती हूँ। हर एक बात को तेरे हाथों में देते हैं प्रभु जो सेवा कर रहे हैं प्रभु और सेवकाई का हिस्सा बने हैं पिता हमारे साथ में मेरे प्रभु यीशु मसीह, आप उन्हें आशीष दें मेरे खुदा। जिन्होंने बोया है उन्हें भी आप आशीष दें। धन्यवाद के साथ, धन्यवाद के साथ प्रभु इस प्रार्थना को यीशु के सामर्थ्य और मीठे नाम में मांगते हैं। आमीन, आमीन और आमीन।